आज का पज्चान आज मांख शुकल पक्ष की पूर्णिमा और रविवार का दिन है पूर्णिमा आज रात 11 बचकर 58 मिनिट तक रहेगी आज दोपहर 2 बचकर 42 मिनिट तक आयुश्मान योग रहेगा साथ ही सूर्योदय से लेकर दोपहर 12 बचकर 13 मिनिट तक सर्वार्थ सिद्धियोग रहेगा आज दोपहर 12 बचकर 13 मिनिट तक पुष्य नक्षत्र रहेगा उसके बाद आशलेशा नक्षत्र लग जाएगा इसके अलावा आज मागी पूर्णिमा और रविदास जैनती है शुब मुहूर्थ पूर्णिमा आज रात 9 बचकर 29 मिनिट तक रहेगी सर्वार्थ सिद्धियोग सूर्योदय से लेकर दोपहर 12 बचकर 13 मिनिट तक रहेगा सूर्योदय सूर्यास्त का समय आज सूर्योदय सुबह 7 बचकर 7 मिनिट पर होगा तथा सूर्यास्त शाम 6 बचकर 2 मिनिट पर होगा मेश राशी आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहेगा क्योंकि आज नौकरी कर रहे जातकों को कार्य क्षेत्र में कोई ऐसा कार्य सौपा जा सकता है, जो उनको अत्यधिक प्रिय हो, जिसके कारण उनका मन प्रसन्न होगा, वो उसमें उन्हें अपने साथियों का सहयोग भी भरपूर मात्रा में मिलेगा. ससुराल पक्ष से भी आज आज आपको धन लाब मिलता दिख रहा है, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी. व्रिश राशी आज का दिन आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूत बनाने के लिए होगा. आज आप अपने दैनिक आवशक्ताओं की पूर्ती करने के लिए भी कुछ खरीदारी कर सकते हैं, जिसमें आपका कुछ धन भी व्याय होगा. आज आपको आपका व्यापार में फसा हुआ धन प्राप्त हो सकता है. मिथुन राशी आज आपको अपने क्रोधी स्वभाव में बदलाव लाना होगा. नहीं तो यह क्रोध आपके बनते हुए कामों को बिगार देगा, वह आपके पारिवारिक रिष्टों में भी खटपट हो सकती है. इसलिए आज आपको अपने स्वभाव में बदलाव लाना होगा. यदि आज आज आपके विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश करें, तो भी आपको क्रोध नहीं करना है. करक राशी आज का दिन आपके लिए और दिनों से बहतर रहने वाला है, क्योंकि आज आप जिस भी कार्य को करने का मन अत्वा योजना बनाएंगे, उसमें आप सफलता अवश्य हासिल करेंगे. आज आपको अपने धन का निवेश भी दिल खोल कर करने में फाइदा होगा. सिंग राशी आज का दिन आपके लिए मिलाजुला रहने वाला है, क्योंकि आज आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ किसी पुरानी बात पर सोच विचार कर सकते हैं, जिसमें आपको अपने किसी परिजन की ओर से भी सला मश्वरा लेना पड़ सकता है. यदि आपका अपने भाई बहनों से कोई मनमुटाव चल रहा था, तो उसमें भी आज सुधार होगा. कन्या राशी आज का दिन राजनीती से जुड़े लोगों के लिए बहतर रहने वाला है, क्योंकि आज उनके हाथ कोई बहतर अवसर अथ्वा कोई बड़ा धन लाब प्राप्त हो सकता है. आज आपको शीग्रगामी वाहनों के प्रयोग से सावधानी बरत्नी होगी, नहीं तो खराबी के कारण आपका धन खर्च बढ़ सकता है. तुला राशी आज का दिन आपके लिए कुछ परेशानी भरा रहने वाला है. यदि आपके परिवार में कोई कला लंबे समय से पैर पसारे हुए थी, तो आज फिर से वहस्र उठा सकती है, जिसके कारण आप और परेशान रहेंगे और कार्यक्षेत्र में आपका मन नहीं लगेगा. व्रिश्चिक राशी आज का दिन आपके लिए मिलाजुला रहेगा. आज आपको अपने व्यापार के लिए छोटी दूरी की यात्रा पर जाना पड़ सकता है. यात्रा के लिए लागदायक रहेगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूती मिलेगी. आज आपका अपने किसी परिजन पर किया हुआ भरोसा काम में आएगा. धनुराशी आज का दिन आपके लिए व्यस्तता भरा रहने वाला है, क्योंकि आप अपनी संतान को कहीं बाहर पढ़ाई करने भेज सकते हैं, जिनके लिए आप जरूरतों के सामान की खरीदारी करने में व्यस्त रहेंगे. आज व्यस्तता के कारण आप अपने जरूर कुछ जरूरी कार्य को आगे के लिए भी टाल सकते हैं. मकर राशी आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है. आज आपके व्यापार में अकस्मात कोई ऐसी डील फाइनल होगी जिस पर आपको यकीन नहीं होगा वह आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूती भी मिलेगी जिसके कारण आपकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा कुम्ब राशी आज का दिन आपके लिए मध्यम रूप से फलदायत रहने वाला है आज यदि आपने पहले कभी अपने धन का निवेश सट्टे बाजी में किया था तो आज वह आपको दोगुना होकर मिल सकता है छोटे व्यापारियों को आज बड़ा जोखिम उठाने से बचना होगा नहीं तो उनका वह धन डूप सकता है मीन राशी आज के दिन आपको अपने स्वास्थिके प्रती सचेत रहना होगा क्योंकि आज आपको कुछ शारिरिक कष्ट हो सकता है जिनके कारण आपको तनाव होगा वह आप चंताग्रस रहेंगे व्यापार कर रहें लोगों को आज मन मुताबिक लाप के अवसर प्राप्त होंगे जिन पर चल कर वह लाप कमा पाएंगे और उनकी आर्थिक स्थिती को मजबूती मिलेगी